Good morning to all. आज से मैं आप लोगों को excel का क्लास शुरू कर रहा हूँ, जिसमें मैं एडवांस और बेसिक दोनों कोर्स बताऊंगा, ठीक है। और इसमें ऐसा नहीं हुआ कि एक टॉपिक पे डिस्कस करना है, फिर अगला दिन किसी और टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, फिर अगला दिन किसी और टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। एक सीरियल वाइज, एक सीरीज़ वाइज वीडियो बनाया जाएगा। जैसे आप एक कोचिंग में जाकर सीखते हैं excel, आप वैसे ही यहाँ पे पूरा वीडियो और लेक्चर को अरेंज किया गया है और एक्सप्लेन किया जाएगा, ठीक है। इसमें क्या होगा कि जो beginner है, जो आज तक excel के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, वो उसके लिए तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि वो वीडियो देखकर एक एडवांस लेवल का excel को सीख सकते हैं। जैसे जैसे हम लोग वीडियो को आगे बढ़ते जाएगा, लेक्चर आगे बढ़ते जाएगा, वैसे हम लोग excel को बहुत ही डीप में और बहुत ही एडवांस तरीके से सीखेंगे। जिस तरह से एक कोचिंग में excel को बताया जाता है, कंप्यूटर सेंटर में बताया जाता है, उससे भी अच्छे ढंग से बताया जाएगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान से अपने घर में excel को पढ़ सकते हैं। जो वीडियो बना के दिया जाएगा, जो एक्सरसाइज कराया जाएगा, आप उसको प्रॉपर ढंग से करेंगे, आप हंड्रेड परसेंट excel का एक्सपर्ट बन जाएंगे। क्योंकि आप जानते हैं excel आज के ज़माना में बहुत ही यूज़फुल सॉफ्टवेयर है। हर एक कंपनी, हर एक कंप्यूटर सेंटर हो गया या कंपनीज़ हो गया या आपका एजुकेशन सेक्टर हो गया या हॉस्पिटल हो गया, हर एक जगह excel का यूज़ बहुत होता है। तो हम लोग जो फिनांस सेक्टर में काम करना चाहते हैं या तो फिर अकाउंटिंग का काम, डेटा एंट्री का काम, सारा हमारा excel में होता है। इसीलिए हम लोगों को excel जानना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक, एक excel एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ही एडवांस में सीखा जाता है और ऐसा नहीं है कि बस excel में डेटा एंट्री का काम होता है, इसमें बहुत एडवांस लेवल का फीचर है, बहुत एडवांस में इसमें काम भी किया जाता है। तो हम लोग धीरे धीरे करके एडवांस लेवल की ओर बढ़ेंगे और बहुत ही एडवांस में excel को पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि एक टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, ठीक है, किसी एक टॉपिक को बताएंगे फिर अगला दिन और टॉपिक। जैसे कि आप और यूट्यूब में देखते हैं, ये एक टॉपिक पे एक्सप्लेन करता है, फिर अगला दिन दूसरा टॉपिक उठाता है, फिर अगला दिन दूसरा टॉपिक उठाता है। इससे क्या होता है कि जो beginner होता है उसको पता नहीं चलता है कि कैसे हम वीडियो को देखें, ये टॉपिक देखें फिर इसके बाद कौन सा देखें, ठीक है। तो वैसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं होगा, आप लोग निश्चिंत रहें। जैसा सीरियल वाइज एक कोचिंग में पढ़ाया जाता है, जैसे एक beginner को सिखाया जाता है, वैसे ही सिखाया जाएगा और आप लोग पूरा excel का एक्सपर्ट बन जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। सबसे पहले मैं आप लोगों को ऐसा मानते हुए क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ कि आप लोग excel के बारे में कुछ भी नहीं जानते, ठीक है। एकदम आप कॉपी ले लें, पेन ले लें, जो भी फार्मूलाज, जितना फार्मूलाज मैं बताऊंगा सभी को नोट करते चलेंगे। और उसके बाद जो मैं excel सीट पे एक्सप्लेन करूंगा, जो एक्सरसाइज मैं बनाऊंगा, अगर किसी को वो एक्सरसाइज चाहिए तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी और व्हाट्सअप नंबर डाल दूंगा, मुझे मेल या व्हाट्सअप करेंगे, मैं एक्सरसाइज भी उसे सेंड कर दूंगा ताकि वो घर पे प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं कि excel को ओपन कैसे करते हैं।
तो इसके लिए तीन स्टेप है, मैं तीनों स्टेप बताता हूँ, आप लोग ध्यान से देखें कि हम लोग कैसे ओपन करते हैं। सबसे पहला स्टेप आपको भी पता होगा, ये स्टार्ट बटन होता है, ये हमारा विंडो 8.1 है। विंडो 7 रहेगा तो वहाँ पे विंडो का बना रहेगा, वहाँ पर जाएंगे। विंडो 7 में कैसे स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट बटन पर जाएंगे, ठीक है। वहाँ से हम लोग ऑल प्रोग्राम पे जाएंगे, वहाँ पर हमारा दिख जाता है मिक्स ऑफिस, ऑफिस को क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारा वहाँ पर excel रहता है। ये हमारा 8.1 है, इसलिए हम लोग यहाँ पर जाएंगे और फिर यहाँ से पूरे ऑल प्रोग्राम में जाने के बाद यहाँ पर excel है, बस इसे को क्लिक कर देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारा excel खुल जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका हमारा क्या है कि आप यहाँ पर स्क्रीन में कहीं पर भी, जो हमारा स्क्रीन है कहीं पर भी यहाँ पे क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है Microsoft work Excel sheet, Microsoft Excel sheet, ठीक है। तो यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। microsoft यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखता होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ हमारा microsoft excel वर्कशीट, ठीक है। तो इसको क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे क्या हुआ, एक बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एक excel का वर्कशीट आ गया। आप उसका नाम को इरेज कर सकते हैं और नहीं तो ऐसे क्लिक करेंगे, फिर इस पर डबल क्लिक करके यहाँ से excel को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा स्टेप कैसा था, स्क्रीन में कहीं पर भी क्लिक करना है, फिर उसके बाद न्यू पे जाना है। न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है microsoft excel वर्कशीट, ठीक है। यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करके ओपन कर लेंगे। दूसरा स्टेप हो गया। या तो तीसरा स्टेप क्या है कि आप अपने कंप्यूटर में रन कम, रन कमांड को ओपन कर लेंगे, ठीक है। रन कमांड को, रन को कैसे ओपन करते हैं, रन को ओपन करने के लिए या तो आप ऑल प्रोग्राम में जाएंगे, ऑल प्रोग्राम में जाने के बाद एसेसरीज, एसेसरीज में जाने के बाद आपको वहाँ से रन कमांड दिख जाता है। अगर आपका 7 यूज़ कर रहा तब ये प्रोसेस यूज़ होगा, और अगर आप विंडो कोई और यूज़ करते हैं तो फिर अंदर जाना पड़ता है। यहाँ पे जैसे अभी हम लोगों ने किया था, इसके अंदर आपको रन कमांड मिलेगा। अगर यहाँ से नहीं ओपन करना है तो आपके जो कीबोर्ड में विंडो का जो साइन होता है, विंडो का जो बटन होता है, विंडो बटन जिसे हम लोग बोलते हैं, ऐसा जो विंडो होता है वैसा एक बटन बना होता है, ठीक है। तो विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे, विंडो को दाब के रखेंगे और फिर आर को प्रेस करेंगे। जैसे ही विंडो आर करेंगे तो हमारा क्या होगा, रन कमांड ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही हमारा रन खुल जाएगा उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, excel. excel लिखने के बाद यहाँ से ओके कर देंगे, ठीक है। ओके करेंगे, हमारा excel ओपन हो जाएगा। तो ये तीन तरीका था excel को ओपन करने का, ठीक है। आप तीनों तरीका को देख लें और समझ लें, एक बार प्रैक्टिस ज़रूर कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं वर्कशीट पे। देखिए आज का पहला बेसिक लेक्चर है, इसीलिए हम लोग आज बेसिक एलिमेंट पे बात करेंगे कि इस टूल को क्या बोलते हैं, ठीक है, किसका यूज़ क्या है। सबसे पहले जो टॉप में लिखा हुआ है यह हमारा यहाँ पर होम है, इंसर्ट है, पेज लेआउट है, फार्मूला, डेटा, ठीक है, रिव्यू एंड व्यू। ये जो टॉप में है इसको excel की लैंग्वेज में हम लोग क्या बोलते हैं, रिबन बोलते हैं। ये जो टॉप में आपको देख सकते हैं, यहाँ पे जो मैं कर्सर को कर रहा हूँ, ठीक है, मूव कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग रिबन बोलते हैं excel के लैंग्वेज में, ठीक है। उसके बाद जैसे हम लोग इंसर्ट पे क्लिक किए, ठीक है, पेज लेआउट पे क्लिक किए, फार्मूला पे गए, डाटा पे गए, ठीक है, फिर रिव्यू पे गए, उसके बाद व्यू पे गए, तो इसके अंदर जो टूल्स दिखता है इससे हम लोग क्या बोलते हैं, कमांड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, कमांड बोलते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम लोग होम पे क्लिक किए तो यहाँ पर एक देख सकते हैं एक सेपरेट बॉक्स बना हुआ है, ठीक है। और इसका नाम क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, क्लिपबोर्ड। इसमें कौन कौन सा फंक्शन का ऐड किया गया है, कट को, ठीक है, कॉपी को, और यहाँ पर ये क्या है, फॉर्मेटमेंट होता है उसको ऐड किया गया है। वैसे ही अगर इस तरफ आते हैं तो यहाँ पर भी कुछ कमांड को ओपन ऐड किया गया है। बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है, यहाँ से फॉन्ट का स्टाइल है और ये साइज बढ़ा सकते हैं। फिर यहाँ से कलरिंग का काम होता है। तो इसको भी एक क्या किया गया, एक शेप डाल दिया गया एक बॉक्स में और कुछ यहाँ पर इसका नाम दे दिया गया, इसका नाम क्या है, फॉन्ट, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे अलाइनमेंट का भी एक सेपरेट बॉक्स बनाया गया, यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है, और इसका भी नाम दे दिया गया अलाइनमेंट, ठीक है। जो बॉक्स बनाया गया सेपरेट और इसके अंदर कुछ टूल्स को डाला गया है, इस बॉक्स को हम लोग क्या बोलते हैं, कमांड्स ग्रुप बोलते हैं, ठीक है, कमांड्स ग्रुप बोलते हैं। और इसका नाम क्या है हमारा, क्लिपबोर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो स्पेस होता है excel का, ये छोटा होने के कारण, स्पेस कम होने के कारण ऐसा किया गया है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बस यहाँ पे जो बनाया गया है इटैलिक, बोल्ड, अंडरलाइन और कलर, बस इतना ही फंक्शन है। इसके अंदर बहुत सारा और फंक्शन है, लेकिन यहाँ पर ऊपर में स्पेस कम होने की वजह से इसको क्या किया गया कि एक बोर्ड के एक क्या किया गया, सेपरेट बॉक्स बनाया गया और उसका कुछ नाम देके और सारा टूल्स को अंदर डाल दिया गया है, ठीक है। तो अगर हम लोग को सारा टूल्स देखना है तो कहाँ पे जाएंगे, ये जो बटन यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, इसे हम लोग बोलते हैं लॉन्च बटन, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप इसके डायरेक्ट इसके अंदर चले जाएंगे। आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारा फंक्शंस एंड टूल्स है, तो यहाँ से हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, ये जब आप excel ओपन करेंगे तो ये वाला ऊपर होता है, ठीक है, इसे हम लोग क्विक एक्सेस टूल बार बोलते हैं। मैं इसे कर देता हूँ, ठीक है। ये आपका टॉप में दिखेगा। यहाँ पे मैंने कुछ टूल्स को ऐड करके रखा है, आपको ऐसा नहीं दिखता होगा, ठीक है। मैंने कुछ ऐड किया है इसलिए दिखता है। बताएंगे इसका क्या यूज़ है और कैसे इसको ऐड करते हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार है। इसको अगर नीचे, अगर यहाँ पर लाना है, जैसे अभी मेरा क्या है, ये टॉप में है, ठीक है, अगर इसको नीचे सेट करना है तो कैसे करेंगे और इसका यूज़ क्या है बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर नीचे से लाना है तो इस बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो एरो बना है, ठीक है, यहाँ पे जो एरो बना है तो यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखा होगा show below the ribbon. Ribbon के मतलब नीचे अगर शो करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। अगर टॉप में जाना है तो फिर क्विक एक्सेस टूल बार के जो हमारा एरो है उस पर क्लिक करेंगे और एबव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे हम लोग नीचे ही से रखेंगे, आपको जहाँ इच्छा है आप वहाँ रख सकते हैं। अब इसका यूज़ क्या है कि यहाँ पर क्या होता है कि बहुत ऐसा जैसे डेटा के अंदर, ठीक है, कुछ ऐसा काम है जैसे हम फिल्टर का काम बार बार करते हैं, ठीक है। फिल्टर का यूज़ हम बहुत ज़्यादा करते हैं, तो क्या होगा, हमें हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ पे रहते हैं, होम पे रहते हैं, तो हमको फिल्टर में जाने के लिए फिर आएंगे, ठीक है, यहाँ पर आएंगे डाटा में, डाटा में आने के बाद फिर से हम फिल्टर लेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। और excel किस पे डिपेंड करता है, आपका स्पीड पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसका शॉर्टकट को यहाँ पर बना देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम फिल्टर को लगा देंगे, जिससे क्या होगा कि हमको होम के अंदर खड़ा रहते ही, होम के अंदर ही हम रहते हुए डाटा को भी, डाटा के अंदर का टूल्स जो फिल्टर है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमको यहाँ पर ऐसे यहाँ पे डाटा पे आके फिल्टर को सेलेक्ट करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, हम डायरेक्ट यहाँ पे रह के ही उस टूल को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ऐड करना है तो राइट क्लिक करेंगे फिल्टर पे, जिसको भी आपको टूल्स को यूज़ करना है उसको राइट राइट क्लिक उस पर करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं लिखा है add to quick access tool bar. अगर क्विक एक्सेस टूल बार में आपको ऐड करना है तो इस पर ऐड कर देंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इस पर ऐड हो गया हमारा फिल्टर भी, ठीक है। वैसे सॉर्टिंग है, फार्मूला है, ठीक है, और भी चीज़ बहुत है। जैसे पिक्चर्स को अगर ऐड करना है, हम बार बार पिक्चर बहुत इंसर्ट करते हैं बार बार, ठीक है। हमारा पिक्चर बाहर से इंसर्ट करने का बहुत काम है, तो बार बार हमें क्या होगा, इंसर्ट पे आना पड़ेगा, फिर यहाँ से पिक्चर लेना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे लगा देंगे ताकि हम डायरेक्ट ही यहाँ से ले सके, ठीक है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, सॉरी पिक्चर पे राइट क्लिक करेंगे और add to quick access tool bar पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे पिक्चर्स, अब हमको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, यहीं से इंसर्ट कर सकते हैं, हमको इंसर्ट पे आने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इससे क्या हुआ कि आप excel का स्पीड को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो देख रहे हैं आप ये वाला, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, फॉर्मूला बार बोलते हैं। excel में जब हम कोई फॉर्मूला लगाएंगे तो सारा फॉर्मूला कहाँ पर होगा, यहाँ पर वो शो करेगा, ठीक है। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, फॉर्मूला बार बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर जहाँ आप देख रहे हैं जी ट्वेल्व लिखा हुआ है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, नेम बॉक्स बोलते हैं, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, नेम बॉक्स बोलते हैं और इसे फॉर्मूला बार बोलते हैं। ये फॉर्मूला बार हुआ हमारा और ये क्या हुआ हमारा, नेम बॉक्स हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर जो ए बी सी ऐसे लिखा हुआ है डी, ये हमारा क्या है, कॉलम है। ए बी सी डी जैसे लिखा हुआ है ये हमारा सब क्या है, हमारा कॉलम है। और यहाँ पे जो नंबर में लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पर ट्वेंटी तक दिखता होगा, ये सब हमारा क्या है, रो है। तो अगर मैक्सिमम हमको कॉलम देखना हो तो अगर यहाँ पे देखिए एरो ये आगे पीछे जाने का है बटन, ठीक है। अगर यहाँ से हम आगे जाते हैं तो ये क्या है कि बहुत सारा है, आप देख सकते हैं। ए आ गया, जेड आया, फिर उसके बाद क्या आ गया, ए ए ए बी, ऐसे करके वो बहुत चलते जाता है, ठीक है। अगर इससे मैक्सिमम देखना है तो क्या करेंगे, कर्सर को यहाँ पे रखेंगे, ठीक है, कंट्रोल के साथ जो हमारा राइट एरो की होता है कीबोर्ड में उसको प्रेस करेंगे, कंट्रोल के साथ राइट एरो की। तो हम लोग कंट्रोल के साथ राइट एरो की जैसे हमने प्रेस किया वो हमारा लास्ट चला गया, ठीक है। लास्ट हम क्या किए, जितना उसमें कॉलम है वो हमारा बता रहा है। तो मैक्सिमम इसका कॉलम कितना होता है, एक वर्कशीट का बात हो रहा है, बस एक वर्कशीट, ठीक है। एक वर्कशीट में मैक्सिमम कॉलम कितना होता है, X F D, X F D maximum column. और फिर से हमें लास्ट हमें फ्रंट पे आना है तो क्या करेंगे, कंट्रोल को प्रेस करेंगे और बार लेफ्ट वाला एरो की यूज़ करेंगे, तो हम फिर से क्या करेंगे, फ्रंट पे पहुंच जाएंगे।
ठीक है। उसके बाद अगर हमें रो देखना है तो यहाँ से क्या करेंगे, ऐसे ही अगर नीचे करेंगे तो आप देख सकते हैं नीचे आते चला जा रहा है। अगर मैक्सिमम इसका हमको भी देखना है तो क्या करेंगे, फिर से हम कंट्रोल के साथ हमारा जो डाउन एरो की होता है उसको प्रेस करेंगे। जैसे ही हमने प्रेस किया तो इसका मैक्सिमम क्या बता रहा, रो मैक्सिमम रो कितना है हमारा ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six. ये एक सीट में इतना रोज़ होता है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि एक सीट को भरना कितना कितना टफ काम है, या एक सीट में कितना डेटा को हम लोग पुट कर सकते हैं, ठीक है। टेन लाख फोर्टी एट थाउजेंड कितना है, फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, इतना रोज़ होता है। फिर से हमें टॉप में ऊपर में जाना है तो कंट्रोल के साथ अप एरो की, ठीक है, कंट्रोल दाब के रखेंगे और राइट एरो की, लेफ्ट एरो की, डाउन अप यूज़ करके देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा प्लस है, ठीक है। इससे हम लोग क्या कहते हैं, न्यू शीट को ऐड करते चले जाते हैं। देखिए यहाँ पे ऐड हो रहा है, अभी कितना है, टू है, फोर है, फाइव है। फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो एक और आ गया सिक्स। ऐसे करके हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते जाते हैं हम लोग शीट को। ये हमारा शीट है। जैसे आप वर्ड डॉक्यूमेंट्स ओपन करते हैं वर्ड, तो उसमें भी क्या होता है, हम बहुत सारा पेज लेते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर excel में हम लोग सीट उसे बोलते हैं और सीट को लेते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जब सीट आपको लेंगे तो ऐसे आपका दिखेगा, ठीक है। ये बॉक्स बॉक्स दिखेगा, ठीक है। तो इसका यहाँ पर व्यू पे जाके इसका ग्रिड लाइन का ऑप्शन होता है, इसको बंद कर दीजिए, ये प्लेन हो जाएगा, ठीक है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप अगर ऐसे भी काम करेंगे और ऐसे भी काम करेंगे तो दोनों का कुछ अंतर नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आप प्रिंट निकालेंगे जैसे, तो ये क्या होगा कि यहाँ पे जो बॉक्स बॉक्स दिख रहा है ऐसा कुछ भी नहीं आएगा, वो ब्लैक एंड वाइट ही आएगा। अगर हमें टेबल मतलब बॉक्स बॉक्स चाहिए या टेबल चाहिए तो वो बाद में टेबल से होता है, हम लोग बाद में उसको सीख लेंगे, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल अगर आप ऐसे भी वर्क करते हैं और ऐसा वाला पे भी वर्क करते हैं तो दोनों सेम है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर इस पर फिर से लाना है तो इस पर हटा देंगे और फिर लाना होगा तो यहाँ से व्यू पे जाके यहाँ से ग्रिड लाइन का ऑप्शन को बंद ऑफ कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और दिखाना है, जैसे कि ये जो बॉक्स है इसे हम लोग सेल बोलते हैं। यहाँ पर भी वही चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे बस उसका दिख नहीं रहा है कि कौन कितना बड़ा है, और यहाँ पे दिख रहा है वो, उसका ग्रिड लाइन हमने बंद नहीं किया इसीलिए। तो यहाँ पे क्या है कि हर एक सेल का कुछ नाम होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि जैसे हमने यहाँ पर रखा जी सेवन पे, तो इसका एक नाम बता रहा है, इसका नाम क्या है, जी सेवन। पहले क्या करता है, नंबर अल्फ़ाबेट उठाता है, उसके बाद नंबर लेता है। फिर अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो क्या बोल रहा है, आई सेवन। अगर यहाँ पे क्लिक किए तो क्या बोल रहा है, एफ, यहाँ से एफ लिया और यहाँ से क्या लिया, फिफ्टीन, एफ फिफ्टीन। फिर उसके बाद अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ई, यहाँ से क्या लेगा, नाइन। तो ऐसे करके हम लोग किसी भी सेल का नाम को चेक करते हैं। अब इसका यूज़ क्या है, जब हम लोग फार्मूला सीखेंगे तब पता लगेगा कि excel का जो नाम होता है या इसका सेल एड्रेस होता है, ठीक है, इसका क्या यूज़ है। इसका बहुत यूज़ है, जैसे हम लोग फार्मूला जब लगाएंगे तब इसका पता लगेगा कि इसका एक्चुअल में यूज़ क्या है, ठीक है। तो फिलहाल आपको इतना पता लगा कि इसे क्या बोलते हैं, ये हमारा शीट है, ठीक है, excel का शीट है जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अपने काम को करते हैं।
उसके बाद यहाँ पे आते हैं, यहाँ प्लस का साइन है, ये क्या करता है, जूम इन करता है। जूम इन कहने का मतलब कि जूम करके काम कर सकते हैं। काम करने का मतलब क्या होता है कि जब आदमी काम करता है तो कुछ ज़्यादा छोटा होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको जूम करके काम करता है करते हैं ताकि हमें वो अच्छा से दिखे और प्रॉपर ढंग से हम अपने काम को कर सकें, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम अगर जूमिंग का बात किया जाए तो इस प्लस पे आप क्लिक करते जाएँ, या तो कंट्रोल दाबेंगे अपने कीबोर्ड से और स्क्रॉल जो बटन होता है उसको स्क्रॉल करेंगे तो भी ये मैक्सिमम पे चला जाएगा, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम जूमिंग कितना है, मैक्सिमम आप कितना इसका जूम कर सकते हैं, five hundred four hundred percent. Maximum कितना जूम कर सकते हैं, फोर हंड्रेड परसेंट, और मिनिमम कितना है तो इसका माइनस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। या तो कंट्रोल के साथ स्क्रॉल करेंगे तो भी ये माइनस हो जाएगा। मैक्स मिनिमम कितना है, zoom out, minimum zoom out है टेन परसेंट और मैक्सिमम कितना है फोर हंड्रेड परसेंट। इसको कहीं पे लिख लेंगे ताकि याद रहेगा। मैक्सिमम कितना है फोर हंड्रेड और मिनिमम टेन परसेंट। और ये क्या है हमारा सीट है जिसको नीचे रहता है, ठीक है। तो आज के इस क्लास में हम लोगों ने क्या देखा कि कुछ बेसिक्स देखा, किस टूल को क्या नाम है, इसे क्या बोलते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार में कुछ चीज़ हम लोग कैसे ऐड करते हैं। और यहाँ पे नेम बॉक्स देखा, फिर फार्मूला बार देखा, फिर सेल एड्रेस देखा, सेल कैसे बोलते हैं और सीट कैसे लेते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोगों ने कुछ और बेसिक चीज़ सीखेंगे, ठीक है। एक दो क्लास में हमारा बेसिक जैसे कवर हो जाएगा, फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एडवांस में जाएंगे। क्योंकि अगर आपको बेसिक समझ में नहीं आता है किस टूल को क्या बोला जाता है, सेल एड्रेस कैसे चेक करते हैं, ठीक है, ये कैसे लेते हैं, तो हम लोग excel पे काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ऐसा नहीं है ये वीडियो में कुछ नहीं बताया गया, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत कुछ बताया गया है, आप लोग उसको देखिए, एक बार कीजिए और समझिए, ठीक है। अगर आपका एक बार इस पर कमांड हो गया किसे क्या बोलते हैं, सेल का एड्रेस कैसे चेक करते हैं, कैसे शीट लेते हैं, ऊपर टूल्स क्या होता है, जूम कितना होता है, फार्मूला कहाँ पे शो करता है, ठीक है, सेल एड्रेस कहाँ पे शो करता है, तो काम करने में बहुत आसानी होगा और अच्छे से हम लोगों को excel का नॉलेज हो सकता है। क्योंकि अगर बेसिक से मजबूत होगा तभी हम लोग एडवांस लेवल पे पहुंच सकेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।